Hello Students, आज का टॉपिक है past continuous. तो ठीक है, past continuous पढ़ने से पहले मैं आपको फिर रिमाइंड कर दूं कि इसके पहले हमने जो पांच वीडियो डाले हैं, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous और पास्ट इंडेफिनिट, तो उसको आप ज़रूर देखेंगे। जिन लोगों ने नहीं देखा है आप उसे ज़रूर देखेंगे, क्योंकि एक सीक्वेंस में आप देखते हैं तो अगला वीडियो आपको समझ में अच्छी तरह से आता है। तो ठीक है, कम टू द पॉइंट। अब हम लोग पढ़ेंगे past continuous के बारे में। तो देखिए, पहले तो हमें ये जानना है कि past continuous का पहचान क्या होता है, क्योंकि पहचान सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। किसी वाक्य के अंत में रहा था, रही थी, रहे थे आते हैं तो हम उसे past continuous tense कहते हैं। ये पहचान हमेशा आपको याद रखना होगा। अब देखिए, past continuous में दो तरह के हेल्पिंग वर्ब होते हैं, वाज और वर। तो वाज जो होता है ये किनके साथ प्रयोग किया जाता है, वर का प्रयोग हम किनके साथ करते हैं, ये जानना और भी इंपॉर्टेंट है। जब आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट सिंगुलर में होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट होगा, तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम वाज का प्रयोग करते हैं और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर का प्रयोग करते हैं। अब सिंगुलर सब्जेक्ट में जैसे ही, सी, इट या कोई नाम, किसी भी व्यक्ति का नाम हो, एक वचन में हो, सिंगुलर नंबर यानी एक, एक का बोध हो, उसे हम सिंगुलर कहते हैं। अब देखिए प्लूरल सब्जेक्ट जैसे यू, वी, दे या प्लूरल नंबर्स जैसे बॉयज, गर्ल्स वगैरह। तो जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा वहां आप वाज का प्रयोग करेंगे, जहां प्लूरल सब्जेक्ट होगा वहां आप वर का प्रयोग करेंगे। तो आइए पहले देखते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है। जब सेंटेंस अफर्मेटिव में होता है, अफर्मेटिव का मतलब होता है सकारात्मक। यदि वाक्य सकारात्मक हो यानी अफर्मेटिव सेंटेंस में हो तो उसका स्ट्रक्चर होता है पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हम वाज वर का प्रयोग करते हैं सब्जेक्ट के हिसाब से, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। तो देखिए, अफर्मेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है subject plus was were plus verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी प्लस ऑब्जेक्ट। बस इतना ही सिंपल सी बात है। देखिए, एग्जाम्पल देखिए, वह खाना पका रही थी, यानी वह यानी कि सी यहाँ पर सब्जेक्ट है और सी क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है। तो सब्जेक्ट सी सिंगुलर है और इसके साथ होगा वाज का प्रयोग। फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी कुक में आईएनजी और ऑब्जेक्ट क्या है, फूड, यहाँ पर फूड का प्रयोग किया गया, यानी ये बनता है शी वाज कुकिंग फूड, वह खाना पका रही थी। अब दूसरा एग्जाम्पल देखिए, राम अखबार पढ़ रहा था, राम वाज रीडिंग न्यूज़पेपर। इस सेंटेंस में सब्जेक्ट में राम सब्जेक्ट है, राम सिंगुलर है, इसलिए यहाँ पर वाज हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया गया है और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी रीड में आईएनजी का प्रयोग किया गया है और ऑब्जेक्ट न्यूज़पेपर है। अगला एग्जाम्पल है, हम क्रिकेट खेल रहे थे। हम यानी वी, सब्जेक्ट यहाँ क्या है, वी, और we plural subject माना जाता है। वी के साथ हेल्पिंग वर्ब वर का प्रयोग किया जाए, किया गया है और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म यानी प्ले में आईएनजी और ऑब्जेक्ट क्रिकेट का प्रयोग किया गया है। तो इसका बनता है कि वी वर प्लेइंग क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल रहे थे। अब देखिए आप स्ट्रक्चर देख रहे होंगे, स्पष्ट होते जा रहा होगा आपको कि कहाँ पर वाज और कहाँ पर वर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, वे खिलौने खरीद रहे थे, यानी वे का इंग्लिश क्या होता है, दे, यानी हमारा सब्जेक्ट है दे और दे भी प्लूरल सब्जेक्ट माना जाता है। दे के साथ वर का प्रयोग किया गया है और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी बाई में आईएनजी का प्रयोग करके बाइंग कर दिया गया और ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पर है द टॉयज। क्लियर? तो यही है अफर्मेटिव सेंटेंस। अब आते हैं निगेटिव सेंटेंस की ओर। तो देखिए निगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या है, subject, was were, not, verb के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और लास्ट में ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। तो देखिए अब अफर्मेटिव और निगेटिव में क्या अंतर है, सिर्फ वाज वर के बाद नॉट लगा देना है। एग्जाम्पल देखिए, वह खाना नहीं पका रही थी, यानी सब्जेक्ट सी है, सब्जेक्ट सी है, सी सिंगुलर है इसलिए हेल्पिंग वर्ब वाज का प्रयोग किया गया और इसमें नॉट है यानी कि वाज के बाद नॉट का प्रयोग कर दिया गया। फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी कुक में आईएनजी और ऑब्जेक्ट क्या है, फूड, यानी she was not cooking food, वह खाना नहीं पका रही थी। अगला एग्जाम्पल है, हम क्रिकेट नहीं खेल रहे थे, यानी subject we, we plural subject है इसलिए वर का प्रयोग किया गया है। सेंटेंस निगेटिव में है इसलिए हमने नॉट का प्रयोग किया। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी प्ले में आईएनजी का प्रयोग किया गया और ऑब्जेक्ट क्रिकेट है। अगला एग्जाम्पल, वर्षा नहीं हो रही थी, यानी जिस सेंटेंस में कोई एग्जैक्ट सब्जेक्ट नहीं होता है वहां पर हम सब्जेक्ट इट को मान लेते हैं। तो यहां पर देखिए इट यानी सब्जेक्ट इट है, इट सिंगुलर माना जाता है, इसलिए इट के साथ हेल्पिंग वर्ब वाज का प्रयोग किया गया है। सेंटेंस में नॉट है, इसलिए हमने वाज के बाद नॉट का प्रयोग किया और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी रेन में आईएनजी लगाकर रेनिंग कर दिया गया, इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। तो इट वाज नॉट रेनिंग, वर्षा नहीं हो रही थी। अगला एग्जाम्पल देखिए, बच्चे खाना नहीं खा रहे थे। बच्चे यानी कि चिल्ड्रेन, चाइल्ड का प्लूरल चिल्ड्रेन होता है, चाइल्ड सिंगुलर होता है और उसका प्लूरल जब होता है वो चिल्ड्रेन होता है, तो चिल्ड्रेन के साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाएगा। तो देखिए सब्जेक्ट क्या है, चिल्ड्रेन, जो कि प्लूरल है, इसके साथ वर का प्रयोग किया जाएगा और उसके बाद नॉट है, यानी कि सेंटेंस में, सेंटेंस निगेटिव में है, इसलिए हमने वर के बाद नॉट का प्रयोग किया और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म यानी टेक में आईएनजी टेकिंग कर दिया और ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पर फूड है। ओके, तो इस तरह से क्या बनता है कि children were not taking food, बच्चे खाना नहीं खा रहे थे। ओके, तो इस तरह से आपको स्ट्रक्चर पर विशेष ध्यान देना है और सब्जेक्ट कौन सा सब्जेक्ट है, सिंगुलर है कि प्लूरल, बस इसमें मेनली आपको ये ध्यान देना है कि यदि सब्जेक्ट सिंगुलर में है तो वाज का प्रयोग करेंगे, यदि सब्जेक्ट प्लूरल है तो उसके साथ वर का प्रयोग करेंगे, बाकी तो स्ट्रक्चर वही होता है। तो ठीक है, अब हम लोग आगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस की ओर चलते हैं। अब मान लीजिए कि सेंटेंस इंट्रोगेटिव में भी है और निगेटिव में भी है, यानी इंट्रोगेटिव के साथ साथ सेंटेंस में नॉट लगाना है, तो नॉट का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, सब्जेक्ट के ठीक बाद। ओके, देखिए इंट्रोगेटिव निगेटिव, इस सेंटेंस में इंट्रोगेटिव भी है और निगेटिव भी है, तो कैसे बनाते हैं। अब देखिए इसका स्ट्रक्चर वाज वर, फिर उसके बाद सब्जेक्ट, फिर उसके बाद सब्जेक्ट के बाद क्या करते हैं, नॉट लगा देते हैं, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और लास्ट में ऑब्जेक्ट को लिखते हैं। यानी ये स्ट्रक्चर वही है, बस इसमें सब्जेक्ट के बाद हम नॉट लगा देते हैं, चाहे डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन हो या यस नो टाइप क्वेश्चन हो, जब भी सेंटेंस में नॉट लगाना होगा तो सब्जेक्ट के बाद लगाएंगे, इतना आपको स्पष्ट समझना होगा। आगे एग्जाम्पल देखिए, क्या वह खाना पका रही थी, यानी कि ही सब सी सब्जेक्ट है, उसके अनुसार से हम वाज को पहले रखेंगे, फिर सब्जेक्ट सी को रखेंगे, फिर सेंटेंस में नॉट है तो नॉट को सब्जेक्ट के बाद ठीक बाद देखिए नॉट को हमने रख दिया, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी कुकिंग और ऑब्जेक्ट क्या है, फूड।
अगला एग्जाम्पल है, क्या हम क्रिकेट नहीं खेल रहे थे, यानी कि इसमें सब्जेक्ट है वी, तो वी के हिसाब से कौन सा वर्ब होगा, वर होगा। ठीक है, तो वर, फिर सब्जेक्ट वी, फिर नॉट, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी यानी प्लेइंग, और ऑब्जेक्ट है क्रिकेट। क्लियर। अब आते हैं डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन। तो देखिए डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन में मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं कि यदि सेंटेंस के बीच में कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या, कितना, कितने, कौन सा, कौन सी, ये सब जब रहते हैं इन्हें हम डब्ल्यू एच क्वेश्चन कहते हैं। और जब इनका जब अनुवाद करते हैं, जब इनको हम ट्रांसलेट करते हैं, तो कब, क्यों, कहाँ, कैसे, क्या को हम सबसे पहले लिखते हैं, इसे ही तो हम क्वेश्चन वर्ड भी कहते हैं। जैसे देखिए डब्ल्यू एच क्वेश्चन, इसका स्ट्रक्चर होता है क्वेश्चन वर्ड सबसे पहले, फिर वाज वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और फिर ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। मान लीजिए इसमें भी नॉट आया है तो ठीक सब्जेक्ट के बाद हम नॉट का प्रयोग करेंगे। तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं, राधा कपड़े क्यों धो रही थी। अब देखिए जो क्यों है यही क्वेश्चन वर्ड है, तो इसको हम क्या करते हैं, सबसे पहले लिखते हैं। देख रहे हैं, तो क्वेश्चन वर्ड इसमें क्यों है, यानी कि हम यहाँ पर व्हाई को पहले रखेंगे। फिर इसमें सब्जेक्ट राधा है, राधा सिंगुलर नंबर है, इसलिए इनके साथ वाज का प्रयोग होगा। फिर सब्जेक्ट राधा का प्रयोग करेंगे, फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी का प्रयोग करेंगे और ऑब्जेक्ट को लास्ट में द क्लॉथ्स ऑब्जेक्ट है, यानी why was Radha washing the clothes. अगला एग्जाम्पल है, वह क्या कर रहा था। देखिए ध्यान देना है, वह क्या कर रहा था, यहाँ पर क्या आया है, ये बीच में आया है। देखिए क्या यहाँ भी है लेकिन सेंटेंस के पहले आया है, इसलिए जब पहले से क्या आता है तो हम वाज वर से शुरू करते हैं। लेकिन वही क्या जब वाक्य के बीच में आता है, जैसा कि यहाँ पर क्या है, तो ये क्वेश्चन वर्ड होता है, यानी कि इसके लिए हम व्हाट का प्रयोग करते हैं। वह क्या कर रहा था, यानी क्या होगा, क्वेश्चन वर्ड। क्वेश्चन वर्ड क्या है, व्हाट। व्हाट के बाद अब देखिए सब्जेक्ट के हिसाब से हम वाज वर लगाएंगे, यानी सब्जेक्ट यहाँ ही सिंगुलर नंबर है, इसलिए यहाँ पर वाज का प्रयोग होगा। इसके बाद सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ही को मैंने रखा और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाया, क्योंकि इसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। व्हाट वाज ही डूइंग, वह क्या कर रहा था। वे क्रिकेट क्यों नहीं खेल रहे थे। अब देखिए इस सेंटेंस में इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव दोनों है, तो क्या करेंगे, सब्जेक्ट के बाद नॉट लगा देंगे। जैसे वे क्रिकेट क्यों नहीं खेल रहे थे, यानी क्यों क्वेश्चन वर्ड है, तो मैंने पहले देखिए क्वेश्चन वर्ड वाई को रखा। इसके बाद में सब्जेक्ट दे है तो दे के साथ वर होता है, मैंने वर को रखा। फिर सब्जेक्ट दे, अब इसमें नहीं है तो दे सब्जेक्ट के बाद हमने नॉट का प्रयोग कर दिया। उसके बाद वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और लास्ट में ऑब्जेक्ट को रखा।
अगला एग्जाम्पल है, जैसे मैंने कल भी बताया था, कौन सा, कौन सी, कितना, कितने, जब ये सब होते हैं तो मैंने बताया था कि हाउ मच का प्रयोग मात्रा के लिए होता है और संख्या के लिए हाउ मेनी का प्रयोग होता है, और कौन सा कौन सी के लिए हम विच का प्रयोग करते हैं। तो जब सेंटेंस में हाउ मच, हाउ मेनी या विच का प्रयोग होता है तो ठीक उसके बाद उसी से संबंधित नाउन का प्रयोग किया जाता है। अभी आइए मैं आपको समझाता हूँ। तुम कौन सी पुस्तक पढ़ रहे हो, तुम कौन सी पुस्तक पढ़ रहे हो, तो पहले क्वेश्चन वर्ड को हम रखेंगे विच को, इसका मतलब होता है कौन सा, कौन सी, विच। अब इससे संबंधित किस चीज को पढ़ने की बात हो रही है, पुस्तक यानी बुक, या बुक क्या है, नाउन। तो यही कहते हैं कि हाउ मच, हाउ मेनी या विच के जस्ट बाद उससे संबंधित नाउन को पहले लिखते हैं। तो यानी कि होगा विच क्वेश्चन वर्ड, इसके बाद में इससे संबंधित नाउन आता है बुक, यानी कि बुक आ गया। फिर इसके बाद में सब्जेक्ट के हिसाब से हम वाज वर का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पर सब्जेक्ट यू है जो कि प्लूरल सब्जेक्ट माना जाता है, इसलिए यहाँ पर वर का प्रयोग किया गया। फिर सब्जेक्ट यू का प्रयोग किया गया और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगा दिया गया, इसमें भी कोई ऑब्जेक्ट नहीं था। Which book were you reading, तुम कौन सी पुस्तक पढ़ रहे थे। अब लास्ट एग्जाम्पल है, दरवाजा कौन पीट रहा था। अब देखिए जब सेंटेंस में पहले कौन आता है तो ये सब्जेक्ट का काम करता है और वो भी ये सिंगुलर सब्जेक्ट माना जाता है। तो देखिए पहले मैंने हु, हु को सब्जेक्ट के रूप में रखा और उसके बाद ये क्वेश्चन वर्ड है, लेकिन यहाँ पर हु सब्जेक्ट का काम करता है, यानी हु अब सिंगुलर सब्जेक्ट, तो हु सिंगुलर सब्जेक्ट है इसलिए वाज और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और लास्ट में हमने ऑब्जेक्ट को द डोर को रखा, यानी कि हो गया कि who was knocking the door, दरवाजा कौन पीट रहा था। ओके, तो देखिए इस तरह से हम past continuous का सेंटेंस को बनाते हैं। अब वीडियो को आप पूरी वीडियो देखिएगा, आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करना, और अभी तक से आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, अभी सोच ही रहे हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए। फिर हम कल अगले वीडियो मिलेंगे, इसी शुभकामना के साथ जय हिंद।